Hey friends, my name is Vivek. In this particular video हम लोग जान रहे हैं कि कैसे आप लोग WBJEE 2024 का फॉर्म भर सकते हैं। देखिए 28 को जो है इसका फॉर्म निकल चुका है। लास्ट ईयर ये 25 को निकला था। तो ऐसे में दोस्तों अब जो है काफी कम समय आपके पास बचा है as compare to last year कि आप इस फॉर्म को भरें। साथ ही मैं आपको बता दूं, लास्ट ईयर बहुत सारे बच्चों ने बाद में कुछ गलतियां की थी, जिस कारण से जो है उनकी सीट जो है गवर्नमेंट कॉलेजेस, प्राइवेट कॉलेजेस में उन्होंने खोया। तो ऐसी कौन सी गलतियां शायद आप कर सकते हैं, अदर स्टेट के हैं या फिर आप इन स्टेट के हैं, तो ऐसे में कुछ छोटी मोटी गलतियां फॉर्म भरते हुए हो सकती है जिनको आप अभी जो है वीडियो को देखकर सुधार सकते हैं। दूसरी बात, अगर आपके पास जो है लैपटॉप नहीं है, कंप्यूटर नहीं है, तो हताश होने की कोई बात नहीं, क्योंकि इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको उनका भी बताता चलूंगा कि आप कौन-कौन सी चीजें देखते चलें। कोई डॉक्यूमेंट्स आपके पास अभी नहीं है, आप सोच रहे हैं कि शायद मैं इसे बना सकता हूं, तो ऐसे में कौन-कौन सी चीजें अभी आप कर सकते हैं जिनको आप बाद में बदल पाएंगे और कौन-कौन सी ऐसी चीजें हैं जिनको आप बाद में नहीं बदल पाएंगे, इसका भी नॉलेज मैं आपको देता चलूंगा, क्योंकि ये तो एकमात्र फॉर्म है एप्लीकेशन फॉर्म। बाद में आपको जो है काउंसलिंग फॉर्म भी आपको भरना पड़ेगा अगर आपको कॉलेज चाहिए तो। तो ऐसे में इस वीडियो में मैं आपको पूरा का पूरा जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक आप जरूर देखें और खुशियां हो अगर बांटनी हो मेरे संग तो दोस्तों को भी शेयर जरूर कीजिए। सबसे पहले आप लोगों को जो है WBJEE के ऑफिशियल साइट पे आ जाना है। ऑफिशियल साइट पे आते ही आप लोग जो है ऐसे अगर सीधे सोचिए कि मैं WBJEE सर्च करूं, वहीं पर जो है रिकमेंड हो जाता है WBJEE 2024। इसमें जो है आप बड़ी आसानी से आएंगे, दिखाएंगे समथिंग इज रॉन्ग, बट कोई कुछ रॉन्ग नहीं है। फिर क्लिक here करेंगे, आ जाएंगे यहाँ पर। इसके बाद एग्जामिनेशंस वाले सेक्टर में जाएंगे और जाके क्लिक करेंगे WBJEE, देखिए आ गया। उसके बाद जो है आपके पास आगे बढ़ते हुए आप देखेंगे यहाँ पर लिखा रहेगा कि WBJEE 2024 form आ चुका है, तो आप इस पे जो है ऊपर में क्लिक कर सकते हैं अगर आपको ये दिख रहा है तो। नहीं तो अगर आप नीचे आएंगे तो देख सकते हैं कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड, जहां पर आपको दिखेगा ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन। तो ऐसे में जो है इस बार नया नया कुछ आया है और रंग भी बदला है उन्होंने, तो ये तो बहुत ही खुशी की बात है भाई। एप्लीकेशन नंबर आपको देना पड़ेगा, पासवर्ड देना पड़ेगा, पर ये तो मुझे देना ही नहीं है क्योंकि मैं तो एक नया रजिस्ट्रेशन करूंगा। तो आप ये एक बात बताइए, मैं आपसे मजाक से पूछ रहा हूं कि जो है क्या मुझे फॉर्म भरना चाहिए इतने सालों बाद? तो जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था कि आपको बस यहाँ पर I agree करना है, तो लास्ट वीडियो में बताया था जो है आपके तीन सौ रुपए के फॉर्म है, ई डब्ल्यू एस आ चुका है, बहुत सारे ऐसे क्राइटेरियाज हैं जिनको आप देखकर जो है फॉर्म के पैसे कम चुके हैं। तो WBJEE ने कुछ ही अच्छा डिसीजन लिया है। तो दोस्तों जैसे ही आप इसमें आते हैं तो हो सकता है कि इस बार फॉर्म में कुछ ग्लिचेस आई हैं तो आपको फेस करना पड़े, बट यहाँ पर आपको अपना कैंडिडेट नेम देना है, जैसे कि मैं अपना नाम विवेक अग्रवाल दूंगा, अपने पिताजी का नाम दूंगा, अपने मम्मी पापा का नाम दूंगा, उसके बाद अपने डेट ऑफ बर्थ को दूंगा। आइडेंटिफिकेशन में हमेशा ध्यान रखें, ज़्यादा कुछ दिमाग में ना डालें। आप अपने क्लास का टेंथ का एडमिट कार्ड जरूर दें। देखिए यहाँ पर नहीं तो अगर आपका वोटर आईडी कार्ड बना है तो दे। इसके साथ साथ एनी अदर वैलिडेशन प्रूफ में भी आप दे सकते हैं और वो आप दे सकते हैं थ्रू आधार कार्ड। तो ऐसे में किसी भी चीज को दें, आपको ध्यान रखना है कि उसके साथ साथ आपको जो है एक फोटोग्राफ भी अपलोड करना पड़ेगा। पर वोटर आईडी कार्ड अगर आप देंगे तो आप जो है सिर्फ आइडेंटिफिकेशन नंबर देने पर ही आपका काम बन जाएगा। तो ऐसे में चलिए बढ़ते हैं, इसको आगे बढ़ते। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। ध्यान रखें, लास्ट ईयर बच्चों के संग हुआ था, उनका मोबाइल नंबर उन्होंने गलत दिया और बाद में जो है उनकी सीट किसी कॉलेज ने या फिर किसी काउंसलर ने उसको घपला कर दी। तो अपना अपना नंबर ही दें, अपना ईमेल एड्रेस दें, साथ में इसको कभी शेयर ना करें किसी के संग। पासवर्ड दें, पासवर्ड देने के बाद अपना जो है सिक्योरिटी वेरिफिकेशन पिन दें। अगर मैं एज अ विवेक भी आपसे कहूँ कि जो है कि मैं किसी चीज़ के लिए आपका रैंक कार्ड लेना चाहता हूँ, तो ऐसे में शेयर ना करें, नहीं तो बाद में गड़बड़ हो सकती है। ध्यान रखें कि हमेशा जब पासवर्ड आप सेट करें तो पासवर्ड एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड हो। सिर्फ आपका नाम at the rate one two three four आज के दिन सबके लिए कॉमन है। तो ध्यान रखें कुछ यूनिक सा पासवर्ड लिखें और पासवर्ड बनाते ही किसी और जगह स्टोर करके रखें। हम जैसे ही आपका फिल हो जाएगा उसके बाद आपको दिखाएगा सबमिट एंड नेक्स्ट। आप प्लीज यहाँ पर सबमिट एंड नेक्स्ट कीजिए। उसके बाद ध्यान रखिए आपको जो है आपका ओटीपी की वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो है आप रीसेंड कीजिए अपना ओटीपी और देखिए आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा। जैसे कि मैं मोबाइल से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो यहाँ पर जो है मेरे पास ओटीपी आ गई है। अब जो है इस ओटीपी को मैं लिखने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर वन नाइन ज़ीरो। तो दोस्तों आपकी इस बार ईमेल में भी आ रहा है, तो ये बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि अब जो है वो चीटिंग तरीका से काम नहीं बन सकता। फिर भी मैं आपको रिकमेंड करूंगा डोंट शेयर योर डिटेल्स, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों। आज के दिन आपको पता है data breaches can be always there. मैं काम करता हूँ डेटाज में तो मैं देखता हूँ। So data is very important दोस्तों। आपका डेटा आपको पता भी नहीं होगा, बट आपके कॉलेज की फीस से ज़्यादा बिकता है, ज़्यादा दाम में बिकता है। तो ऐसे में आपको इंपॉर्टेंट रखना है। सो स्टेट ऑफ डोमिसाइल अपना दीजिए, जैसे कि मैं वेस्ट बंगाल से हूँ। ध्यान रखें अगर आप स्टेट ऑफ डोमिसाइल सोचिए मैं क्या करता हूँ, अगर मैं आसाम देता हूँ तो see there are no more options coming up. क्यों? क्योंकि दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो अगर मैं स्टेट ऑफ डोमिसाइल देता हूँ West Bengal, then I am getting a lot of other options. तो यहाँ पर देख सकते हैं कि रिलीजन मुझे हिंदू देना है, कैटेगरी। अब आप ये सोच रहे होंगे कि जो है अगर मैं स्टेट ऑफ वेस्ट बंगाल छोड़कर अब जो है मैं आसाम दूं, तो आप देखिए category only general, other state categories only general. So always give, अगर आपका वेस्ट बंगाल है then only you are getting the options of other categories. पर ये पहले नहीं हुआ करता था, पहले जब ये फॉर्म भराते थे तब ये नहीं हुआ करता था। They have updated the website. So only general, E W S, O B C, A B C D जो भी है, एस सी एस टी, तो सिर्फ वो वेस्ट बंगाल के स्टूडेंट्स के लिए ही वैलिडेबल है। तो अब सोचिए जो मैं हूँ जनरल ई डब्ल्यू एस, अब मैं फॉर्म भरूंगा आगे। डिसेबिलिटी आप नो दीजिएगा, साथ में जो है ट्यूशन फी वेवर, आप ये ऑप्शन देख रहे हैं ट्यूशन फी वेवर, ये भी सिर्फ मिल सकता है सिर्फ जो बच्चे वेस्ट बंगाल के हैं। और ट्यूशन फी वेवर से आप किसी कॉलेज में अप्लाई करेंगे तो आपको एक सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा जिसमें अढ़ाई लाख से कम आपकी फैमिली इनकम है उसको प्रूव करना है, और फिर आपको जो है किसी भी गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेज में आपको कोई भी पैसे देने की जरूरत नहीं पढ़ने के लिए। बट हाँ, एक्स्ट्रा खर्चे जैसे कि हॉस्टल ये वो और कुछ डेवलपमेंट चार्जेस आपको पे करने पड़ सकते हैं। तो ऐसे में दे के रखिए अगर आप बना सकते हैं तो, जैसे कि मैं नहीं बना सकता तो मैं नो करूंगा। इसके बाद इनकम कैटेगरी देखिए, बिलो अगर 2.5 लैक्स है तो आप इसको येस कर सकते हैं। बट अगर सोचिए मैंने येस किया और जो है मैं फैमिली इनकम जो है two point five lakh to eight lakhs करता हूँ, तो ऐसे में जो है बाद में जाकर भी जो है आपको प्रॉब्लम होगा। तो ध्यान रखें, जो भी येस करेगा वो फैमिली इनकम 2.5 लाख से कम रखेगा, नहीं तो बाद में आपके फॉर्म रिजेक्ट हो जाएंगे, because the criteria says that. ठीक है, ये हुआ बस एक तरीके का back of the mind playing game. So जो भी बच्चा यहाँ गलती करेगा, कोई जा रहा है किसी साइबर कैफे में भराने और उन्होंने गलती कर दी तो आपका करियर डूब सकता है। तो ऑलवेज टेक केयर। इसके बाद जो है आपको लिखना है कि क्या आपने बारहवीं पास कर ली है, तो अगर आपने पास कर ली है तो आपको लिखना है, जैसे कि मैं 2019 में पास किया और मेरी जो है इंटरनेशनल बोर्ड थी। अब जनरल सर्टिफिकेट सेकेंडरी एजुकेशन में था, स्कूल का नाम मैं यहाँ पर एक्स वाई जेड लिख देता हूँ क्योंकि मुझे तो फॉर्म भरना नहीं है, और इंस्टीट्यूट का पिन कोड भी आपको लिखने की ज़रूरत है, जैसे कि मेरा इंस्टीट्यूट का कोड था सेवन लाख थर्टीन। अब मैं जो है इसके बाद बढ़ जाऊंगा आगे। तो ये तरीका है, अभी भी अभी देखिए आगे बढ़ गया। अब आपको जो है अपनी एड्रेस देनी है, ध्यान रखें एड्रेस में परमानेंट एड्रेस जो भी होगा वो आपके आधार कार्ड से मैच करना चाहिए। वाई सो? बिकॉज अगर आपने एडमिशन लेने गए तो there can be an issue, but <coughs> in general नहीं होता। तो अगर आप एड्रेस में कुछ इधर उधर करते हैं तो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं फेस करना पड़ेगा। आप जैसे ही अपना एड्रेस फिल करेंगे, सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, प्लेटफॉर्म बहुत ही खूबसूरत बनाया है उन्होंने, और एग्जाम सेंटर चूज करेंगे। जैसे कि आप एग्जाम सेंटर सिर्फ वेस्ट बंगाल में चूज कर सकते हैं दोस्तों, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। आप किसी भी और स्टेट में जाकर WBJEE नहीं दे सकते, आपको वेस्ट बंगाल ही आना पड़ता है। तो यहाँ पर जो है मैं रहता हूँ कोलकाता में, तो मैं कोलकाता सर्च करूंगा। अब देखिए कोलकाता में भी कितने सेक्टर्स उन्होंने डाले हैं। पहले उन्होंने सेंट्रल कलकत्ता डाला है, जैसे कि मैं सेंट्रल में रहता हूँ तो मैं सेंट्रल डालूंगा, फिर यहाँ पर जाकर वापस से मैं कोलकाता डालूंगा। अब मैं जो है नॉर्थ को चूज़ करूंगा और उसके बाद जो है फिर से मैं कोलकाता ही चूज़ कर लूँगा, या फिर मैं सोचिए मैं न्यू टाउन चूज़ कर सकता हूँ ऐसे ही, या फिर सॉल्ट लेक न्यू टाउन। देखिए मेरा तीन सेंटर चूज़ हो गया। तो हमेशा ध्यान रखें आपके आसपास का सेंटर आप चूज़ करेंगे, बिकॉज WBJEE के बहुत सेंटर्स होंगे। अब आप देख सकते हैं कि सिर्फ दो डॉक्यूमेंट्स अभी आपसे मांगे जा रहे हैं, और उसमें से क्या है, एक है आपका फोटोग्राफ। अब आप सोच रहे होंगे कि ये 200 केबी कहाँ कहाँ से मिलेगा, एक तो फोटो खींचता हूँ तो बहुत बड़ा हो जाता है। सो दूसरा पहला तरीका तो एकदम ट्रेडिशनल है दोस्तों, आप अपने दोस्तों को शेयर कीजिए Whatsapp में, और डीपी का जो है एच डी क्वालिटी में मत कीजिएगा, अब तो वो भी फीचर आ गया है यहाँ पर। या फिर आप सर्च कर सकते हैं इंटरनेट पे जाकर, आप मोबाइल पे भी सर्च कर पाएंगे रिड्यूस इमेज साइज, ये आपको दिख जाएगा। देखिए रिड्यूस पीडीएफ साइज की जगह आपको दिखेगा इमेज साइज। आप देखिए इमेज साइज आपको दिख रहा है, पहला ही जो लिंक आएगा आपको यहाँ पर जो है अपना फोटो डालना है और आपका जो है साइज रिड्यूस हो जाता है फोटो का। तो अगर मेरा फोटो कुछ है तो दोस्तों मैं वहां पर डाल सकता हूँ। विवेक डॉक्यूमेंट्स में मैं देखता हूँ, मेरा देखिए ये फोटो है मेरे पास, तो मेरा एक फ़ोटो मैं डाला और यहाँ पर देखिए इसका साइज़ जो है रिसाइज करके मेरा 17 के बी का अब जो है इमेज बन गया है। तो दैट इज़ द पावर, आप यहाँ पर कर सकते हैं। और आप देखिए 17 के बी तो इज़ नॉट अलाउड, बट यहाँ पर लिखा है from ten K B to two hundred K B, तो सेवनटीन के बी इज अलाउड। तो अब जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं इस इमेज को डाल देता हूँ और सिग्नेचर भी जो है मैं कुछ एक चीज़ डाल देता हूँ, बट ध्यान रखें आप सिग्नेचर एकदम सही डालेंगे because that is very important. अब सिग्नेचर में उन्होंने क्या क्राइटेरिया रखा है कि जो है थर्टी के बी तक ही लगेगा, तो दैट दैट मीन्स आपको वो मेरा मेथड जो है वो आपको यूज़ करना पड़ेगा। तो अब यहाँ थर्टी के बी का ही हो गया मेरा इमेज और मैं यहाँ पर सबमिट एंड प्रीव्यू कर लूंगा। तो अब यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा तो सिग्नेचर में भी मेरा फोटो है, बट आप ऐसा नहीं कर सकते, आपको जो है आपका काम करना है। यहाँ पर जो है मैं इसके बाद जो है सबमिट कर दूंगा और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सेल्फ वेरीफाइड है, तो मैंने यहाँ पर सेल्फ वेरीफाई किया, क्लिक किया, अब जो है मैंने वेरीफाई कर दिए, अब जो है मैं इसको नेक्स्ट कर सकता हूँ। तो अभी सिर्फ आपको दो ही डॉक्यूमेंट्स लग रहे हैं, बट इन फ्यूचर क्या मुझे और डॉक्यूमेंट्स नहीं लगेंगे? लगेंगे दोस्तों। आप अगर डोमिसाइल देते हैं तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट बना के रखिए, आप किसी कैटेगरी को देते हैं तो कैटेगरी बना के रखिए, P W D, O B C, N C L सब बनाना पड़ेगा। ओ बी सी से सिर्फ काम नहीं बनेगा। दूसरा, आपको ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट भी बना के रखना पड़ेगा। दस साल में भी ई डब्ल्यू एस कर रहे हैं तो आपको अप्रैल के बाद ही जो है ई डब्ल्यू एस रिन्यू करना पड़ता है। जैसे कि आपको पता है कि जो है, आ, हर ईयर I T return file उसी साल होती है, तो फिर उस समय आपको ई डब्ल्यू एस रिन्यू करना पड़ेगा। फैमिली इनकम बिलो 2.5 लैक्स देंगे तभी जो है आपको ट्यूशन फी वेवर यस करना है, नहीं अगर वो करके ये गलती कर रहे हैं तो आपका फॉर्म गलत हो गया। <coughs> सेंटर देख लेंगे, एक बार वापस से चेक करेंगे अपने लोकेलिटी, एड्रेस, सब कुछ को कंफर्म करने के बाद सिग्नेचर वेरिफिकेशन करेंगे। मेरा फोटो सिग्नेचर पे लगा है बट आप ऐसा नहीं कर सकते। फिर आपको जो है सेव एंड फाइनल सबमिट करके यस कर देना है। So that is the process. मैंने ये सारा प्रोसेस कंप्लीट कर लिया। You have to do it in good way. इसके बाद जो है आगे बढ़ते हुए आपको देखना है पे रजिस्ट्रेशन फीस। अब बहुत सारे लोग यहाँ पे पेमेंट में गलती करते हैं बिकॉज ऑनलाइन पेमेंट देख सकते हैं कि सिंस मैंने ई डब्ल्यू एस डाला है तो I need to pay only rupees four hundred. अब पेमेंट में बहुत बार गलती होगा कि आप बंधन बैंक को चूज करें। देखिए किसी को भी चूज करें कोई फर्क नहीं पड़ता, बट आप एच डी एफ सी को चूज करें because it is more secure. India का नंबर वन बैंक, सबको लूट रहा है तो बहुत अच्छे से चल रहा है, मजाक कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको आगे बढ़ते हुए पेमेंट करना है यूपीआई से। आप बहुत सारे बोलेंगे कि मोबाइल से पेमेंट नहीं होगा, कार्ड लगेगा, ये लगेगा, वो लगेगा। नहीं, यूपीआई कर सकते हैं। यूपीआई क्लिक करेंगे, अपने ऐप को क्लिक करेंगे या फिर अपना मोबाइल नंबर डालकर स्ट्रेट यूपीआई से चार सौ रुपये उनको दे देंगे। और ध्यान रखें दोस्तों, चार सौ रुपये ही है, पाँच सौ रुपये ही है, किसी भी लोगों को ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे विवेक तुमने बताया था जो है फॉर्म तो हम मोबाइल में भी भर सकते हैं। तो दोस्तों बड़ा आसान प्रोसेस है। ये सब कुछ जो आपने यहाँ देखा, सिर्फ आपको क्रोम खोलना है, वहां पर डेस्कटॉप साइट एक ऑप्शन होता है थ्री डॉट्स में, बहुत लोगों को पता होगा। बस उसको करने के बाद ये पूरा फॉर्म आप बड़ी आसानी से मोबाइल में भर सकते हैं और पेमेंट का भी जो प्रोसेस है वो भी आप मोबाइल में कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं आएगी। मैंने इस पूरे फॉर्म को मेरे दोस्त के लिए जब भरा, मेरे जब दोस्त का भाई है उसके लिए, तो उसने पूरा फॉर्म जो है बड़ी आसानी से भर लिया।
तो ऐसे में आप भी तो कर सकते हैं। बस ये जो है आपको सोच समझ कर भरना है, टाइम लेके भरना है और जो है हड़बड़ाना नहीं है। हर हर एक चीज़ को एक नहीं दस बार देखें कि गलती ना हो जाए, क्योंकि अभी की गलती आपको छः महीने बाद चुकानी पड़ेगी। तो अगर दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब। बहुत सारे पॉइंट्स मैंने डिस्कस किए, इमेज कैसे करना है, ये क्या करना है, वो क्या करना है। तो ऐसे इस चीज़ के लिए आपकी वीडियो को अच्छे के लिए लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है, और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर करें जिनको इनकी ज़रूरत है। दोस्तों अगर आप इस वीडियो को शेयर करेंगे तो आप तो अपने सपने वाले कॉलेज में जाएंगे, मैं भी जाने वाला हूँ, तो आप जो है इसको मदद कर दें तो बहुत अच्छा लगेगा। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कहते हैं आपको अलविदा।